नमस्कार। भारत आज कई सारे सेक्टर्स में काम कर रहा है, जिनमें से एक इंडियन रेलवे भी है। इंडियन रेलवे अपने आप को इम्प्रूव करने के लिए, कनेक्टिविटी को ठीक करने के लिए नए नए स्टेशंस को बना रही है, नए नए रूट्स को तैयार कर रही है, नए नए ट्रैक को लगातार बना रही है। dfc और bullet train जैसे बड़े बड़े परियोजना पर आज काफ़ी तेज़ी से विकसित कर रही है। हमारी लाइफ स्टाइल को और भी बेहतर करने के लिए Vande Bharat जैसे नेक्स्ट जनरेशन ट्रेन को लगातार आगे बढ़ा रही है। अभी हाल ही में हमने देखा कि भारत के पाँच अलग अलग रूट में Vande Bharat train को चलाया गया और 11 दिसंबर 2022 को नरेंद्र मोदी जी द्वारा एक और नए रूट का शिलान्यास किया, जिसके बारे में आज की इस वीडियो में हम पूरे डिटेल में जानने की कोशिश करेंगे और डिस्कस करेंगे। तो वीडियो पूरा देखना, एंड तक देखना, अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। कोई भी तरह का क्वेश्चन पूछना हो तो आप हमें Instagram पर पूछ सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, तो जरूर पूछें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। भारत के 6th Vande Bharat के रूप में शुरू किया गया यह नया Vande Bharat रूट बिलासपुर और नागपुर के बीच में चलाया जाएगा, जिसमें तकरीबन 6 स्टॉपेज होगी। स्टॉपेज नागपुर से शुरू होकर रायपुर, दुर्ग, राजनांदगांव, गोंदिया और बिलासपुर तक जाएगी, जो एक जगह से दूसरे जगह पहुंचने में 5 घंटे 20 मिनट का समय लगाएगी, जो कि तकरीबन 80 की एवरेज स्पीड से ट्रेन चलेगी। बताया जाता है कि इनिशियल फेज में तो 80 की एवरेज से ट्रेन चलेगी, बट जिस तरह से यह रूट पुराना होते जाएगा इसकी एवरेज स्पीड बढ़कर 120 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगी। दोनों के बीच का डिस्टेंस 412 किलोमीटर है, जिसकी वजह से अगर ये 80 की स्पीड में चलती है तो 5 घंटे 20 मिनट में एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाएगी। bilaspur nagpur Vande Bharat train एक न्यू टेक्नोलॉजी की हाई स्पीड रेल ट्रेन है, जो वर्ल्ड क्लास की सभी सुविधाएं यहाँ पे उपलब्ध है। चाहे सीसीटीवी कैमरा की बात हो, एसी की बात हो, वाईफाई की बात हो, चार्जिंग पॉइंट की बात हो, रोटेटिंग चेयर की बात हो या फिर दिव्यांग फ्रेंडली की बात हो, हर एक सुविधाओं को देखते हुए इस ट्रेन को बनाया गया है। ट्रेन के अंतर्गत 16 कोच होगी, जो एक साथ तकरीबन 1200 लोग बैठकर ट्रैवल कर सकते हैं। ऑफिशियल रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग यह पहली Vande Bharat train होगी जो हाईएस्ट स्पीड 160 किलोमीटर प्रति घंटे के रफ्तार से चलेगी। ऐसे में भारत की next generation Vande Bharat train के बारे में आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अब बात करते हैं इसकी टाइमिंग की कि यह बिलासपुर और नागपुर के बीच में चलने वाली यह Vande Bharat train की टाइमिंग क्या होगी। तो मैं आपको बताता चलूँ कि नागपुर से 2 बजे खुलेगी, यानी 2 बजे दोपहर को खुलेगी और बिलासपुर शाम को 7:30 बजे पहुंचाएगी, यानी कि सात बजकर पैंतीस मिनट में पहुंचाएगी। वहीं बिलासपुर में छः बजकर पैंतालीस मिनट में मॉर्निंग में खुलेगी और बारह बजकर पंद्रह मिनट में दोपहर को पहुंचाएगी। ट्रेन की सबसे बड़ी खास बात यह होगी कि यह पूरी तरह से एडवांस टेक्नोलॉजी से लैस होगा, जो कि चेन्नई के integral coach factory ICF में बनाया गया पूरी तरह से Make in India train है। वहीं अब थोड़ा सा फेयर की बात कर लेता हूं। तो अगर मैं फेयर की बात करूं तो अगर एसी चेयर कार में बैठ के जाते हैं तो तकरीबन आपको एक हज़ार रुपये देने होंगे। वहीं अगर आप एग्जीक्यूटिव क्लास टिकट लेते हैं तो तकरीबन दो हज़ार रुपया पड़ेगा। बताया जाता है कि ट्रेन हफ्ते में सैटरडे को छोड़कर सभी दिन चलेगी।
मतलब हफ्ते में छः दिन ही चलेगी, सैटरडे को छुट्टी पर रहेगी। अब मैं थोड़ा सा यहाँ पे कुछ पुराने रूट के बारे में डिस्कस कर लेता हूँ कि वो कौन-कौन से पांच पुराने रूट हैं जो आज के डेट में ऑपरेशनल है। पहली रूट दिल्ली वाराणसी रूट, दूसरी रूट दिल्ली कटरा, तीसरी रूट delhi amb andhura, चौथी रूट गांधीनगर से मुंबई, पांचवी रूट चेन्नई से मैसूर और छठी रूट जो कि अभी ही नरेंद्र मोदी जी ने शुरू किया है, जो कि नागपुर और बिलासपुर के बीच में चलने वाली है। ऐसे में आप इस बदलती इंडियन रेलवे के बारे में आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और हाँ, वीडियो अच्छा लगा तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अगर वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में कमेंट भी करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं इसी तरह के नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।